Hello friends, welcome back to my channel Busy Brush. मैं हूं Sangeeta Awasthi. Friends, waste material reuse series में आज आपके सामने मैं एक नया वीडियो लेकर आई हूं। अगर इससे पहले के वीडियोस आपने नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इतना ब्यूटीफुल KITCHENGARDENBOARD देखकर आप सोच रहे होंगे कि इसकी पेंटिंग में काफ़ी कॉस्ट आई होगी, तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसे मैंने खुद से पेंट किया है और इसे पेंट करना बहुत ही आसान है। अगर आप कुछ टिप्स फॉलो करेंगे तो आप भी इसे आसानी से बना सकते हैं, अपने किचन गार्डन में चार चांद लगा सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि इसे बनाने के लिए अलग से किसी तरह का मेटल या वुड का कोई भी बोर्ड परचेज़ नहीं करना है फ्रेंड। ये तो वेस्ट टूटे हुए डोर यानी दरवाजे से बनाया गया है। Surprised but it is true friends. अब तो ये और भी खूबसूरत लग रहा होगा, है ना। एक बात और बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, इसे मैंने लास्ट ईयर ही पेंट किया था, बट बहुत ही सिंपल वे में मैंने ज़्यादा इसमें कुछ नहीं किया था, केवल टेक्स्ट लिखी थी और थोड़ा बहुत इधर उधर फूल पत्ती बना दिए थे। बट इस बार मैंने इसे अच्छे से डेकोरेट किया है। और एक बात और बताना चाहूँगी कि ज़्यादा मेहनत से बचने के लिए मैंने इसके बीच का जो टेक्स्ट था उसे और आसपास मैंने इसको वाइट पेंट से पेंट कर लिया। उसके बाद मैंने इसके जो वाइट पेंट मैंने इसके ऊपर पेंट किया था उसके ऊपर ब्रिक पैटर्न बना लिया है। फ्रेंड्स, ब्रिक पैटर्न को बनाने के लिए मैंने लाइट पिंक और लाइट ग्रीन कलर का यूज़ किया है। ये देखिए फ्रेंड्स। इसके बाद टेक्स्ट लिखने के बाद हमें गार्डन हेज बनाना है, यानी झाड़ियों को बनाना है। तो उसको बनाने के लिए आ, ये काफ़ी इजी है बनाने में। ये सबसे इजी पार्ट ये। इसको बनाने के लिए हमें आ, कई कलर्स यूज़ करना है, पर ग्रीन को ज़्यादा यूज़ करना है फ्रेंड्स। फ्लावर्स को बनाने के लिए हमें किसी भी पेपर को रफली रैप करके उसे रेड, येलो, ऑरेंज कलर में डिप करके फ्लावर्स क्रिएट कर लेने हैं। ये चीज़ मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताई थी कि हमें फ्लावर्स ईज़िली कैसे बना लेना है अगर हम पेंटिंग कर रहे हैं। उसके बाद ये जो आप लैम्प पोस्ट देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, इसको बना लेना है। इसके पहले हमें इसको पहले हमें स्केल से ड्रॉ कर लेना है और उसके बाद इसे पेंट कर लेना है ब्लैक पेंट से। जैसे मैंने इसमें ब्लैक पेंट यूज़ किया, अगर आप चाहें तो और भी कोई कलर चूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे बनाया है।
इसके बाद आपको जहाँ जहाँ भी वाइट बेस कोट दिख रहा है वहाँ हमें कुछ ये जो लेडी बर्ड और बटरफ्लाई और ये हनी बी और ये मशरूम जो मैंने इसमें बनाए हुए हैं, इनको हमें स्पेस देखकर बना लेना है। इसके लिए मैंने इधर कॉर्नर पे स्पेस चूज़ किया था, वहीं मैंने इनको ड्रॉ कर लिया था और उसके बाद में इसको पेंट कर लिया था। इसको बनाने के लिए कि ये कैसे इसका जो फिगर है वो बनेगा, इसके लिए आप गूगल की भी हेल्प ले सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और बताना चाहूँगी, जब आप ब्रिक पैटर्न क्रिएट कर रहे हैं पूरे बोर्ड पर तो आप तो आपको कहीं कहीं पे स्किप भी कर देना है ताकि विंटेज लुक आ सके। इस पैटर्न को क्रिएट करने के लिए मैंने ब्रिक पैटर्न को क्रिएट करने के लिए मैंने बेबी पिंक और लाइट ग्रीन कलर यूज़ किया है। फ्रेंड्स, इस इस कलर को कैसे बनाना है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगी। तो इस तरह देखिए मैंने किस तरह से इसमें ब्रिक पैटर्न क्रिएट करते हुए लगभग बोर्ड को कंप्लीट कर लिया था। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने एक क्रीपर बीच में बना दी है। इसमें बहुत पतली सी, बहुत लीन सी एक क्रीपर आपको नज़र आ रही होगी, इसको मैंने बना दिया है। ऐसा लग रहा है कि ब्रिक के बीच से ये क्रीपर नेचुरली निकली हुई है। ये देखिए, ये काफ़ी खूबसूरत सी लग रही है। तो इसको मैंने बना दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने इसमें बटरफ्लाई को बनाने के लिए स्टेंसिल का यूज़ किया है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी बना सकते हैं। बनाने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मुझे इसे डायरेक्ट ही खुद से बनाना चाहिए था, स्टेंसिल का यूज़ नहीं करना था। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने ये देखिए, किचन लिखने के बाद उसके साइड में एक चॉपिंग बोर्ड बनाया है जिस पे मैंने कुछ लिखा भी हुआ है, क्रॉप एंड चॉप। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बगल में मैंने एक नाइफ़ बना दिया है जो इसकी थीम को काफ़ी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। किचन बोर्ड की थीम को, KitchenGardenBoard की थीम को काफ़ी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने इसमें बनाई हैं, ये एक दूसरे को अच्छे से इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो अच्छे से एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। फ्रेंड्स, तीन तरफ की हेजेस तो एक टाइप की है और ऊपर की जो हेजेस हैं और हेज क्या इसको आप क्रीपर भी कह सकते हैं, तो उसमें मैंने चेरीज़ को बना दिया है, देखिए। और उसमें मैंने कुछ अलग तरह की लीव्स बनाई हुई हैं। इसको आप बहुत ही ईजिली बना सकते हैं, डायरेक्ट ब्रश से भी इसको आप बना सकते हैं, इसको आपको ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आप इसके, इसको बनाने के लिए इजी फील नहीं करते हैं तो आप ड्रॉ करके भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, चेरीज़ में शाइन को दिखाने के लिए वाइट कलर का यूज़ मैंने किया। So this is all about my kitchen garden board. तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोगों को मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो please hit the like button and share it. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब माय चैनल और नोटिफिकेशन के लिए आप बेल बटन ज़रूर दबा दें फ्रेंड्स, ताकि आपको टाइम टू टाइम वीडियो की जानकारी मिलती रहे। Thanks for watching, bye.